सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल ब्लडी सीरीज को और बल आगम को दबाई हमारी लेटिस्ट अपडेट्स पाने के लिए तो पहले एपिसोड की शुरुआत 11 साल पहले वारा नसी में होती है जहां एक पंडित और उसका बेटा एक आदमी की पूजा में मदद कर रहे होते हैं और बोट में घर लौटते वक्त वो पंडित बोट से गिरगर मर जाता है पंडित के मौत के बाद उसका बेटा अगोडियों के पास जाता है और इस सीन को देखकर ऐसा लगता है मानो उस लड़के को अपने पिता के खूने का कोई दुख नहीं था खेर फीन अप प्रेजेंट को शिफ्ट होती है जहां निखिल नायर नाम का एक आदमी FBI में Forensic Science का एक प्रफेसर होता है जिसके पास उसका दोस्त अरजुना कर उससे एक केस में उसकी मदद मांगता है निखिल एक बहुत ही उम्दा Forensic Expert था और उसे उसके काम से काफी लगाओ था जिसकी वज़े से उसकी वाइफ नैना कुछ खास खुश नहीं थी क्योंकि निखिल अपने काम को अपनी फैमिली से ज़्यादा इंपोर्टेंस देता था मीनवाइल इंडिया में एक मास्क पहना हुआ आदमी एक औरत की बुरी तरह से हत्या कर देता है और वो बॉड़ी को कुर्तों के पास छोड़ाता है निखिल को एक unknown number से message आता है जिसमें कुछ coordinates थे और निखिल इन्हें अपने दोस्त लोलार को भेज देता है जो कि CBI के लिए काम करता था इस location पे लोलार को एक बुरी तरह decomposed body मिलती है जिस पर एक mask लगाया हुआ था ऐसे coordinates निखिल को third time मिले थे और पहली दो बार भी coordinates को follow करने पर CBI को dead bodies ही मिले थी इस case पे CBI के top forensic expert धरंजे राजबूद और उनकी colleague नुसरत काम कर रहे होते हैं जो notice करते हैं कि सारे dead bodies में right hand की index finger को काट लिया गया है और killer धरंजे राजबूद और DJ को taunt करते वे एक CD भेजता है जिसमें वो हिंदू mysticism की बाते करता है यहां हमें ये भी बता चलता है कि निखिल पहले CBI में काम करता था पर वो DJ की वज़े से CBI से resign कर चुका था Anyways, लोलार को killer के द्वारा इस्तमाल की गई कार मिलती है और DJ इसे inspect करने जाता है पर कार को खोलते ही कार में आग लग जाती है DJ अपने घर लोटता है जहां उसे अपनी wife संध्या के cell phone से text आता है और उसने DJ के लिए एक surprise भेजा था DJ को घर के बाहर एक envelope मिलता है जिसमें एक pen drive होती है और इससे play करने पर DJ देखता है कि CBI को मिली recent body और किसी की नहीं बलकि DJ की wife संध्या की ही थी पहले एपिसोड यहीं पर खत्म हो जाती है